अस्सलाम वालेकुम and welcome to Doctor Nosheeba Salman Skin Solution. देखा ये गया है कि शादियों का सीज़न है और आप लोग जो हैं वो ढेर सारी शादियां अटेंड कर रहे हैं। अच्छा, जो अटेंड करना चाहता है वो भी बहुत अच्छा लगना चाहता है, जिसकी शादी होने वाली है वो भी बहुत अच्छा लगना चाहता है, जिन शादी जिसकी शादी है उसकी जो सराउंडिंग में या उसके जो रिलेटिव्स हैं, जो बहुत करीबी रिश्तेदार हैं या दोस्त हैं, वो भी बहुत अच्छे लगना चाहते हैं। तो करें क्या? आ, हमारे पास क्लिनिक्स में डिफरेंट तरह के फेशियल्स अवेलेबल होते हैं। जैसे जो ब्राइड है, अगर तो वो चाहती है कि वो थाउजेंड what thousand watts जो है वो खूबसूरत दिखे या वो नेचुरली ऐसे लगे जैसे नेचुरली ग्लास स्किन है और बहुत खूबसूरत और बहुत पर्ली सी और बहुत अच्छी सी हाइड्रेटेड और स्मूथ स्किन है जिसके ऊपर कुछ नहीं है ऐसा जिसको कि चेंज करना पड़े, अरेज करना पड़े या मेकअप से हाइड करना पड़े, तो उसके लिए हम कहते हैं कि वो फ़ोटो फेशियल लें। जब फ़ोटो फेशियल आप लेंगे तो उसके अंदर आपकी अनइवन टोन कवर हो जाती है, अगर आपके फेस के ऊपर कोई स्पॉट्स हैं वो कवर हो जाते हैं, आपके ओपन पोर्स हैं वो कवर हो जाते हैं, आपकी डलनेस है आपकी स्किन में वो कवर हो जाती है, अगर आपकी स्किन जो है वो ड्राई और विदर्ड लगती है वो कवर हो जाती है। मतलब जितनी भी इम्प्योरिटीज़ हैं आपकी स्किन के ऊपर वो सारी की सारी इसके अंदर कवर हो जाती हैं along with your extra hair. जो भी आपके फेस के ऊपर आपको फज नज़र आता है वो भी इसके अंदर कवर हो जाता है। ठीक है, तो जो चेक पॉइंट है वो क्या है कि एक फेशियल के थ्रू आप ऐसा सब कुछ जो है वो कवर कर सकते हैं, बजाय इसके कि आप पाँच छः डिफरेंट चीज़ें करें। ठीक हो गया। इसमें क्या होता है कि अगर तो आपकी स्किन नॉर्मल है, मतलब आपकी स्किन जो है उसके ऊपर बहुत ज़्यादा इशू नहीं है, तो फिर तो हम जो आपका मेन ब्राइडल डे होता है या आपका फंक्शन होता है उससे एक या दो दिन पहले आपको फ़ोटो फेशियल देते हैं। ठीक हो गया। लेकिन अगर आपकी स्किन के ऊपर कोई इश्यूज़ हैं तो फिर हो सकता है कि हमें दो से तीन दफ़ा आपको फ़ोटो फेशियल देना पड़े। It's always better कि आपके पास आपके मेन इवेंट से कम अज़ कम कोई चार या छः हफ्ते हों और आप हमारे पास आके एक कंसल्टेशन ले लें। उसमें हमें पता चल जाता है कि आपको किस चीज़ की रिक्वायरमेंट है, तो हम आपकी रिक्वायरमेंट के अकॉर्डिंगली आपको स्केड्यूल कर देते हैं कि आपने किस वक्त क्या करवाना है और थाउजेंड वाट्स खूबसूरत और फ्रेश स्किन के साथ आपने कैसे रहना है। इसका एक और फ़ायदा जो होता है वो ये होता है कि मेकअप में तो सब कुछ हो जाता है, मेकअप वाले दिनों में तो सब कुछ चल जाता है, बट जब मेकअप ख़त्म हो जाता है या मेकअप वाले दिन ख़त्म हो जाते हैं और अब आप अपनी नॉर्मल रूटीन में हैं, तो अगर आपकी स्किन के ऊपर मल्टीपल इशूज़ हों तो क्या आप हर वक्त इतना ही हैवी मेकअप करके घर में या इधर उधर फिर सकते हैं, या अगर आपने कहीं ट्रैवल करना है तो फिर क्या आप इतना मेकअप करेंगे? ऑब्वियसली आप नहीं कर सकते। तो अगर आपकी स्किन अच्छी होगी, आपकी स्किन जो है वो नेचुरली बैलेंस्ड होगी, अच्छी होगी, तो आपको बहुत कम चीज़ें साथ कैरी करनी पड़ेंगी या बहुत कम चीज़ें अपनी रूटीन में लगानी पड़ेंगी।
इसके अलावा बहुत सारे फेशियल्स हैं। इसके अलावा हमारे पास वाइटनिंग फेशियल्स अवेलेबल हैं, जिनकी स्किन पे सिर्फ खाली जो है वो डलनेस है और किसी चीज़ की रिक्वायरमेंट नहीं है, वो ये ले सकते हैं। फिर हम आ जाते हैं कि बहुत सारे ग्लो फेशियल्स हैं। ग्लो फेशियल जो होता है उसके अंदर आपकी स्किन को हाइड्रेशन, सपलनेस और उसके अलावा जो है वो ग्लो मिलता है ढेर सारा। फिर हम आ जाते हैं कि ऑक्सीजन फेशियल होता है। ऑक्सीजन फेशियल जो है वो पाँच छः प्रॉब्लम्स को डील कर रहा होता है, but not your fuzz fuzz on your hair और ऑन your skin. जितना फज है या जितना फजी हेयर है आपकी स्किन पे, वो ऑक्सीजन फेशियल कवर नहीं कर रहा होता, उसके लिए हमें फोटो फेशियल रिक्वायर्ड है। बट बाकी अगर आपकी चीज़ें जो हैं वो ठीक, बाकी बालों के अलावा अगर आपकी बाकी चीज़ें जो हैं उनको कवर करना है तो फिर ऑक्सीजन फेशियल भी बहुत अच्छा है। इसकी कोई एज लिमिट नहीं है, ये आप किसी भी एज ग्रुप का बंदा जो है वो करा सकता है, मेल्स करा सकते हैं, फीमेल करा सकते हैं। अच्छा, हमारे पास जो हैं वो डिफरेंट पैकेजेस भी अवेलेबल हैं जिनको आप अवेल कर सकते हैं। बहुत सारे ऐसे पैकेजेस हैं जिसमें जो ब्राइड है उसके लिए आपके चार चीज़ें जो हम उनको ऑफ़र कर रहे हैं उसके साथ जो है वो सिक्सटी परसेंट क्या कहते हैं या forty sorry fifty percent discount के ऊपर कोई एक फेशियल जो है वो उनका रिलेटिव, जो फर्स्ट रिलेटिव है वो अवेल कर सकता है। ठीक हो गया। या फिर ये हो सकता है कि जैसे दो लोग इकट्ठे आ रहे हैं तो उन दोनों को जो है वो ट्वेंटी परसेंट ऑफ मिल जाएगा, ये भी हो सकता है। इसमें बहुत सारे पैकेजेस हैं जो कि आप फेसबुक के ऊपर देखते चले जाएंगे और हम आपके लिए जो है वो उनको रन करेंगे, पोस्ट करेंगे, आप उनको पढ़ सकते हैं। आ, बहुत ज़रूरी चीज़ होती है कि जब आप अच्छे कपड़े सिलवा लेते हैं या अच्छे कपड़े पहन लेते हैं लेकिन आप अच्छे दिख फिर भी नहीं रहे होते हैं और आप उतना अच्छा फील नहीं कर रहे होते हैं। इसीलिए हम ये कहते हैं कि आपकी स्किन अगर हेल्दी होगी तो आपकी लुक बहुत फ्रेश और बहुत हेल्दी होगी और आपको उसके ऊपर बहुत कम काम करना पड़ेगा और वो आप अपने नॉर्मल डेज़ में भी उसी तरह चला सकते हैं। जो फ़ोटो फेशियल होता है वो बेसिकली मशीन के थ्रू ही होता है, हमारी कोई चीज़ जो है वो हाथों से नहीं की जाती है। आपकी स्किन सेफ़ होती है, आपकी स्किन के अकॉर्डिंगली हम उसको चूज़ करते हैं और आपकी स्किन जो है इनमें से किसी चीज़ का कोई डाउन टाइम नहीं है। इसका ये मतलब है कि अगर कल भी फंक्शन है तो आप आज भी ये करा लेंगे, इसका कोई डाउन टाइम नहीं है। आपकी स्किन जो है वो स्टेबल रहेगी, आपकी स्किन अच्छी रहेगी, आपको स्किन को स्टेबल होने का इंतज़ार नहीं करना पड़ेगा। ठीक है, I think so कि आपको समझ आ गई होगी कि किस किस्म के फेशियल्स जो हैं वो क्लिनिक में अवेलेबल हैं और आप उनको अवेल कर सकते हैं और आप बहुत अच्छे फ्रेश और थाउजेंड वॉट्स जो है वो ग्लो के साथ जो है वो अपनी सेरेमनी अटेंड कर सकते हैं।
जब भी आपको रीजुविनेशन देनी है तो उसका तरीका या मैकेनिज्म एक ही होता है, चाहे वो आप किसी भी प्रोसीजर के थ्रू करेंगे। That is, जब हम किसी मशीन के थ्रू करेंगे तब इसका मैकेनिज्म सेम ही रहता है। I am not talking about the injectables या बोटॉक्स या फिलर्स। क्या होता है कि स्किन में माइक्रो इंजरीज दी जाती हैं और माइक्रो इंजरीज जो हैं वो इंटर्न ब्रेन को बताती हैं कि यहाँ पे कुछ हो गया है, कुछ ख़राब हो गया है, और वो उसको रीबिल्ड करने के लिए या रिकंस्ट्रक्शन के लिए ऑर्डर देता है और उसकी वजह से वहाँ पे फिर से कोलेजन इलास्टिन जो है वो बनना शुरू होगी और फिर से रिपेयर का काम शुरू हो जाएगा। आ, जो टाइटनिंग ट्रीटमेंट्स होते हैं उनका एक ख़ास मैकेनिज़्म है। ज़्यादातर उसमें जो हीट है उसको इन्वॉल्व किया जाता है और हीट या थर्मल इंजरी होती है जो कि बहुत कंट्रोल्ड फॉर्म में होती है और वो वहाँ पे रीजुविनेशन का प्रोसेस जो है वो दोबारा से स्टार्ट करती है। एक जो अगर आपको लेंथ वाइज किसी चीज़ को उठाना है, let's suppose कि अगर आप ये वाला एंगल देख रहे हैं और आप कहते हैं कि यहाँ पे मुझे सैग फील होता है कि मेरी स्किन जो है वो यहाँ से ढलकी हुई है, लटकी हुई है, then you don't require the tightening treatment. Tightening treatments आपको इस वक्त रिक्वायर्ड होंगे जब आप उसको इस एंगल से खींचना चाहते हैं। अगर आप ये नहीं करना चाहते हैं और आप चाहते हैं कि सैग जो है वो ख़त्म हो जाए, उसको एक जगह के ऊपर हम ले आएँ, तो फिर मे बी आप वो रिक्वायर नहीं करते हैं। इसके डिफरेंट इंडिकेशंस होते हैं। आप कभी भी ये मत समझिए कि कोई एक प्रोसीजर ऐसा होता है या ऐसा होगा जिसको कराने से आपका हर इशू सॉल्व हो सकता है। डिफरेंट जगह पे डिफरेंट इंडिकेशंस होती हैं। HIFU is a very good treatment. जब भी आपको टाइटनिंग चाहिए, नेक पे चाहिए या आपको उसके अलावा आपके फेस पे चाहिए, तब भी आप इसको यूज़ कर सकते हैं। आपको नेक के अलावा डिकॉल्टे पे चाहिए तब भी यूज़ हो जाएगा। आप अगर अपने एब्डोमेन पे यूज़ करना चाहते हैं तब भी होगा, आप अपने हैंड्स पे यूज़ करना चाहते हैं तब भी हो सकता है, पर it depends. इसके लिए consultation is the most important thing. पहले जब ये चेक कर लिया जाए कि आपके फेस पे किस चीज़ की रिक्वायरमेंट है और आपका फेस जो है उस पर करेक्शन या यूथफुल अपीयरेंस के लिए किस चीज़ को करने की ज़रूरत है या क्या करेक्ट करने की ज़रूरत है, then the whole game starts. अगर आपको ये लगता है कि हाइफू ऐसी एक ट्रीटमेंट है जिससे हर किसी फेस को यूथफुल अपीयरेंस दी जा सकती है और करेक्शन की जा सकती है, तो it's not true. जी, जिनमें जहाँ ज़रूरत है, जहाँ इंडिकेटेड है, वहाँ आप करेंगे, इसके रिजल्ट्स बहुत अच्छे हैं और मल्टीपल सेशंस नहीं चाहिए होते हैं, बट मोस्टली फेस के ऊपर जो है वो हमें टू टू थ्री सेशंस जो हैं वो रिक्वायर्ड होते हैं।